पैशन एक्स प्रो की, Hf Deluxe की, सुपर splendor की। तो आज हमारे पास Hero के कुछ जेन्युइन पार्ट्स हैं और ये पार्ट्स जो हैं वो काफ़ी बड़े हैं और इनकी एमआरपी जो है आप यकीन नहीं करेंगे इतनी कम है, बहुत ही ज़्यादा कम इनकी एमआरपी है और बहुत ज़्यादा बड़े ये पार्ट्स हैं, बहुत ही सस्ते हैं मेरे हिसाब से। तो क्या-क्या ये पार्ट्स हैं, क्या इनके पार्ट नंबर हैं और कितने सस्ते हैं, सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो शुरू करें, चैनल पर नए हैं तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये पार्ट्स क्या-क्या हैं और किन-किन गाड़ियों के हैं। देखिए तीन अलग-अलग गाड़ियों के हमारे पास तीन पार्ट्स हैं जो काफ़ी बड़े हैं Hero के जेन्युइन। ये देखिए पैशन एक्स प्रो की हेडलाइट की स्टे है, हेडलाइट की स्टे या फिर मीटर कॉलिंग, ये कहाँ पे लगती है? हेडलाइट का जो वाइज़र होता है जहाँ पे मीटर फिट होता है, मीटर जो है इसी के अंदर फिट होता है। ये हमारे पास पैशन एक्स प्रो की है और एक हमारे पास सुपर splendor की है और एक जो है हमारे पास Hf Deluxe की है। तो ये तीन पार्ट्स हैं हमारे पास तीन अलग-अलग गाड़ियों के जो काफ़ी सस्ते हैं और दो पार्ट्स इसमें ऐसे भी हैं जो बहुत छोटे हैं और बहुत ही ज़्यादा प्राइस है मेरे हिसाब से उनके। तो वीडियो को एंड तक देखिए, लास्ट में मैं आपको वो दो पार्ट भी दिखाऊंगा जिनकी एमआरपी बहुत ज़्यादा है और बहुत ही छोटे हैं। ये है हमारे पास पैशन एक्स प्रो की हेडलाइट की स्टे। तो ये रहा इसका part number six one three one two K Z A W double zero S, ये इसका पार्ट नंबर है। कवर एच एल यानी कि हेडलाइट की स्टे है ये। मैन्युफैक्चरिंग डेट जो है इसकी आठवां महीना 2023 की, नेट क्वांटिटी वन पीस है। और यहाँ पे भी देखिए लिखा हुआ है पैशन एक्स प्रो, एमआरपी सिर्फ एक सौ पिचासी रुपये है, इंक्लूड ऑल ऑफ टैक्सेस के साथ। तो फटाफट इसकी Unboxing करते हैं, देखते हैं क्या इसकी क्वालिटी है, क्या फिनिशिंग है। तो पन्नी रखते हैं साइड। ये देखिए हमने निकाल ली है पूरी, ये हेडलाइट की स्टे है। फिनिशिंग इसकी कितनी प्यारी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं भाई इसकी जो क्वालिटी और जो इसकी फिनिशिंग है बहुत ही ज़बरदस्त है और बहुत ही प्यारी इसकी फिनिशिंग है। तो यहाँ पे मीटर लग जाता है, जो हमारा मीटर होता है फ्रंट पे ऊपर की साइड में, यहाँ पे मीटर लग जाता है और यहाँ पे हमारा हेडलाइट का जो वाइज़र है वो लग जाता है, सामने हेडलाइट लग जाती है। तो इस तरीके से फिटिंग आती है। इसकी क्वालिटी जो है बिल्कुल एक नंबर है इसकी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी है। अगर यही पार्ट आप लोकल लेते हैं, लोकल लगाते हैं अपनी गाड़ी में, तो वाइज़र और जो स्टे है इसके अंदर गैप रह जाता है, बहुत अच्छी फिटिंग इसकी नहीं आती है। तो ये लोकल बिल्कुल भी पार्ट नहीं चल पाते हैं, लग तो जाते हैं लेकिन प्रॉपर फिटिंग नहीं आती है। तो यहाँ पे Hero लिखा हुआ है और कुछ कोडिंग वगैरह दी हुई है, तो रखते हैं इसको साइड, दूसरी वाली भी देख लेते हैं। तो ये है हमारे पास Hf Deluxe की मीटर कॉलिंग। इसको अनबॉक्स करें उससे पहले हम इसका पार्ट नंबर देखते हैं। देखिए पार्ट नंबर इसका ये रहा eight three four zero two K S T nine five zero H S, ये इसका पार्ट नंबर है। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पैनल इनर, यानी कि ये मीटर की कॉलिंग है Hf Deluxe की। ये तो भाई बहुत ही ज़्यादा सस्ती है, नवा महीना 2023 मैन्युफैक्चरिंग डेट है, नेट क्वांटिटी वन पीस है और एमआरपी यहाँ पे आप देखिए सिर्फ तिरसठ रुपये है। तो भैया ये तो बहुत ही ज़्यादा सस्ती है। फटाफट इसकी Unboxing करते हैं और निकालते हैं इसको बाहर। तो पन्नी रखते हैं इसकी साइड। ये देखिए मीटर की कॉलिंग है Hf Deluxe की और फिनिशिंग इसकी भी बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही प्यारी है। और यहाँ पे भी देखिए इसमें यहाँ पे कुछ कोडिंग लिखी हुई है और Hero लिखा हुआ है। ये फ्रंट में ऊपर की साइड लगती है और यहीं पे हमारा जो है मीटर लग जाता है। क्वालिटी देखें आप इसकी क्वालिटी भाई कितनी बढ़िया, कितनी बेहतर, कितनी प्रीमियम क्वालिटी है। तो सिर्फ तिरसठ रुपये की है ये और मेरे हिसाब से तो बहुत ही सस्ती है। चलिए इसको भी रख देते हैं साइड। ये है हमारे पास सुपर splendor की मीटर कॉलिंग। इसको अनबॉक्स करें उससे पहले हम इसका पार्ट नंबर देख लेते हैं। पार्ट नंबर इसका ये रहा eight three four zero two K T C A two zero ऐसी इसका पार्ट नंबर है। और यहाँ पे देखिए फाइनल इनर लिखा हुआ है, बारहवां महीना 2023 मैन्युफैक्चरिंग डेट है, नेट क्वांटिटी वन पीस है और एमआरपी जो है इसकी भी बहुत कम है, सिर्फ एक सौ तेईस रुपये है। तो चलिए इसको भी अनबॉक्स करते हैं और इसकी भी क्वालिटी आपको दिखाते हैं। तो देखिए इसकी भी जो फिनिशिंग है बहुत ही प्यारी है। Hero के जेन्युइन पार्ट्स की यार बात ही कुछ अलग होती है। देखिए कितनी प्रीमियम इसकी भी क्वालिटी है, सुपर splendor की है, यहाँ पे मीटर लग जाता है। तो चलिए इसको रखते हैं साइड। और जैसा कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था, ये जो पार्ट्स हैं हमारे पास काफ़ी बड़े हैं और बहुत सस्ते हैं। और दो पार्ट्स हमारे पास Hero के जेन्युइन ऐसे भी हैं जो बहुत छोटे हैं और मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा महंगे हैं। तो क्या वो पार्ट हैं, चलिए दिखाते हैं आपको। तो ये जो है हमारे पास फ्लूट पिन है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये मक्खी के बराबर है और काफ़ी महंगी है ये मेरे हिसाब से। ये देखिए यहाँ पे एक सौ साठ रुपये इसकी एमआरपी है, मैन्युफैक्चरिंग डेट सातवां महीना 2021 की, यानी कि ये काफ़ी पुरानी है। अभी जो इसकी एमआरपी है मेरे हिसाब से लगभग लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास होगी। और ये छोटा सा पार्ट्स है और ढाई सौ रुपये का है, तो काफ़ी महंगा ये पार्ट्स है। देख सकते हैं कार्बेटर के अंदर लगता है जब गाड़ी ओवर होती है, फ्यूल वगैरह कार्बेटर के नीचे से जब टपकने लगता है, गिरने लगता है, तब वहाँ पे ये पिन काम करती है, कार्बेटर के अंदर लगती है। splendor की फ्लूट पिन बोलते हैं इसको, ये फ्लूट पिन है splendor की। तो एक सौ साठ रुपये इसकी एमआरपी है। और अभी हाल फिलहाल जो नई वाली एमआरपी है वो इसकी बहुत ज़्यादा होगी। जिनको भी पता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो एक ये दूसरा पार्ट हमारे पास ये है, ये इंजन के अंदर लगते हैं, इसको बोलते हैं वाल, हेड के अंदर लगते हैं। जो लोग काम करते हैं या जिनको टेक्निकल नॉलेज है वो बहुत अच्छे से जानते होंगे। देखिए छोटा सा ये पार्ट्स है और एमआरपी जो है चार सौ रुपये है इसकी, तो काफ़ी ज़्यादा एमआरपी है। और दिखा देता हूँ मैं आपको क्या ये पार्ट्स है। ये देखिए ये वाल है, ये हेड के अंदर लगते हैं, सिर्फ दो पीस हैं और चार सौ रुपये इसकी एमआरपी है। तो अगर आप इन दोनों में कंपेयर करेंगे, यानी कि इसमें और इन वाले पार्ट्सों में, तो ये वाले पार्ट्स जो है वो काफ़ी बड़े हैं और फिनिशिंग जो है वो बहुत अच्छी है, लेकिन काफ़ी सस्ते हैं। और ये छोटे-छोटे पार्ट्स हैं वो बहुत महंगे हैं। तो पता नहीं ऐसा क्यों कंपनी करती है कि छोटे से पार्ट्स महंगे होते हैं और काफ़ी बड़े जो पार्ट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा सस्ते होते हैं। तो जिन लोगों को भी पता है कमेंट करके ज़रूर बताना।
इस वीडियो पे अपनी राय ज़रूर दें। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक वीडियो को ज़रूर कर दें। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।